कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की टीम की तरफ से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी कक्षा 12वीं के लिए। ये है final nail on the coffin. हम एक ही वीडियो में या ज़्यादा से ज़्यादा दो वीडियोस में एक पूरा चैप्टर ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोगों ने बात करना चालू किया था आ, किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र। अब यहाँ पर जो है जब हम अब जब हम यहाँ पर जो है बात कर रहे हैं किरण प्रकाशिकी की, तो किरण प्रकाशिकी और प्रकाशिक यंत्र में से जो है अब हम यहाँ बात करेंगे प्रकाशिक यंत्र। अब किरण प्रकाशिकी हो गया, प्रकाशिक यंत्रों के बारे में भी हम लोगों ने बात कर ली, तो आज हम तरंग प्रकाशिकी के बारे में चर्चा करते हैं। तरंग प्रकाशिकी को शुरुआत करने से पहले सबसे पहले हम देख लेते हैं भैया तरंगे दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? अनुप्रस्थ तरंगे, अनुदैर्ध्य तरंगे। एक ऐसी वाली तरंग है जो पानी में भी दिखाई देती है, इन्हें हम अनुप्रस्थ तरंगे कहते हैं, और इसमें जो है कणों का दोलन जो है वो तरंग की गति की दिशा के लंबवत होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, सूर्य का प्रकाश, ये सारी चीज़ें जो है इन्हीं प्रकार की किरणों की कैटेगरी में आता है। इसके अलावा जो है दूसरे प्रकार के जो तरंगे बनती हैं उन्हें हम अनुदैर्ध्य तरंगे कहते हैं, जैसे कि साउंड वेव्स। और ये है, ये जो है कंपन, इसमें जो है हम रेयरफैक्शन और आ, मतलब संपीड़न और विसरण, इस तरीके से जो है किरणें जो है उस तरीके से, मतलब तरंगे उस तरीके से आगे बढ़ रही होती हैं। हमारा मुख्य काम है यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिसके बारे में हमें सीखना है। क्या क्या होता है भाई, कणों का जो है अपनी माध्य स्थिति से अधिकतम जो है जो दूरी तक विस्थापन होता है उसे हम आयाम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो है अगली चीज़ क्या है कि दो ऐसे बिंदु जहाँ पर आ, जहाँ पर तरंगों की वो मतलब कंपन की दिशा एक जैसी हो, उनमें गति एक जैसी हो, उन दोनों लगातार दो बिंदुओं के बीच की ऐसी दूरी को हम जो है तरंग दैर्ध्य कहते हैं, जिसे हम लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं। उसके बाद में जो है एक पूरा जो है कंपन करने में कुल मिला के जो है जितना समय लगता है उसे हम इसका आवर्तकाल कहते हैं। और आवृत्ति का मतलब होता है हर एक सेकंड में या प्रति एकांक समय में कुल मिला के किए गए कंपनों की संख्या या कुल मिला के किए गए दोलनों की संख्या। तो इस प्रकार से जो है हम लोगों ने आवर्तकाल जाना कि एक दोलन करने में लगा हुआ समय, आवृत्ति कुल मिला के एक सेकंड में किए गए दोलनों की संख्या, तरंग दैर्ध्य दो एक ही दिशा में एक ही दिशा में कंपन कर रहे दो लगातार बिंदुओं के बीच की दूरी। वेग जो है क्या होता है, देखिए वेग होता है v बराबर, v मतलब वेग, लेकिन यहाँ पर कंफ्यूजन होगा इसलिए हम लिख लेते हैं c बराबर न्यू लैम्डा। ये न्यू क्या है, ये आवृत्ति है, और लैम्डा क्या है, ये जो है तरंग दैर्ध्य है। तो इस प्रकार से जो है वेग के लिए भी हमारे पास में सूत्र हो गया। इसके बाद में ताक्षणिक विस्थापन। अब हम क्या देख रहे हैं कि ये कण जो है वो अलग-अलग समय में अलग-अलग बिंदुओं पर दिखाई देता है और इस प्रकार से इसका विस्थापन लगातार चलायमान है और वह जो है एक पूरे आवर्तकाल के बाद में अपने आप को दोहराता है, मतलब पुनरावृत्ति भी होती है। इसलिए जो है हमारे पास में ताक्षणिक विस्थापन y दिए गए समय t के लिए जो है जो सूत्र है उसमें y naught sine omega t। यहाँ पर जो है क्या क्या चीज़ें हैं, ये आयाम है, ठीक है, ये आयाम है और ओमेगा ये जो है कोणीय संवेग है, कोणीय कोणीय वेग है, ठीक है, और कोणीय वेग के लिए हम बोल सकते हैं ओमेगा बराबर टू पाई न्यू, और जहाँ ये न्यू जो है ये क्या है, आवृत्ति है। तो इस प्रकार से जो है कोणीय आवृत्ति और ये जो है सामान्य आवृत्ति के बीच में संबंध भी हमको पता चल गया। आयाम जो है ये अधिकतम विस्थापन है जो किसी भी दोल, दोलन कर रहे कण के लिए किसी भी तरंग में संभव है। महत्वपूर्ण पदों के बारे में बात करने के बाद हम हाइगन के सिद्धांत की ओर चलेंगे। हाइगन के सिद्धांत के हिसाब से जो है प्रकाश की एक व्याख्या है। कह रहे हैं कि प्रकाश की एक प्रकाश जो है एक तरंग के रूप में जो है आगे बढ़ती है और इसका जो है इसकी जो चाल होती है या जो इसका वेग होता है वो तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होता है, ठीक है। अब जो है अगली बात क्या है कि संपूर्ण ब्रह्मांड में एक काल्पनिक माध्यम है जिसका नाम उन्होंने क्या रखा, ईथर, और इसी माध्यम ईथर में जो है प्रकाश गति करता है। ईथर भारहीन होता है, समांगी होता है और इसका घनत्व तो बहुत ही कम तथा प्रत्यास्थता बहुत ही ज़्यादा अधिक होती है, क्योंकि उस समय जो है ये संभव नहीं था कि आप ये जो है निर्देशित कर सकें या लोगों को ये बता सकें कि बिना किसी माध्यम के भी प्रकाश की किरण जो है वह गतिशील है। विभिन्न रंगों रंगों का आभास किसके कारण होता है, तरंग दैर्ध्य यानी कि लैम्डा के कारण होता है। तो अब जो है अगर जो है लैम्डा बदलता जाए यानी कि तरंग दैर्ध्य बदलता जाए तो रंग बदलते जाएंगे। लेकिन ये किसने कहा था, ये हाइगन ने कहा था। बाद में हमको पता चला कि तरंग दैर्ध्य के कारण नहीं, आवृत्ति के कारण जो है रंगों का आभास होता है। और तरंग दैर्ध्य एक ऐसी चीज़ है जो प्रकाश में माध्यम के बदलाव के कारण बदलती जाती है। फिर अगली बात है कि प्रारंभ में प्रकाश तरंग को अनुदैर्ध्य माना गया था, लेकिन जो है अनुदैर्ध्य तरंगों को जो है हम लोग बिना प्रकाश के मतलब बिना माध्यम के चलते हुए नहीं देख सकते, इसलिए बाद में ध्रुवण की व्याख्या ना कर जाने के कारण इसको अनुप्रस्थ माना गया। ध्रुवण क्या होता है हम आगे पढ़ेंगे। फिर देखिए कि तरंगाग्र क्या होता है। भाई किसी भी जो है तरंग में हम जो है क्या देखते हैं कि यहाँ पर हम लोगों ने एक विस्थाप मतलब डिस्टरबेंस क्रिएट कर दिया, तो इस डिस्टरबेंस के कारण जो है इसके चारों ओर जो है इतनी दूरी तक जो है सारे के सारे जो कण होंगे वो एक ही दिशा में हिलने डुलने लगेंगे। फिर जो है ये कण क्या करेंगे, इसके आगे के किसी कण को जो है डिस्टर्ब करेंगे और इस प्रकार से जो है यहाँ पर जो है हमको एक दूसरा गोला दिखाई देगा जो ऊपर जाने के बजाय नीचे जाता हुआ दिखाई देगा। और इसी तरीके से हमारी तरंग जो है वो एक एक करके गोले का आकार बढ़ता जाता है और हमारी तरंग आगे बढ़ते जाती है। तो अब तरंगाग्र किसको कहते हैं? प्रत्येक बिंदु जो इस गोले में यहाँ पर दिखाई दे रही है, इस जो है डिस्टर्बेंस में दिखाई दे रही है, ये स्वयं भी जो है तरंग के स्रोत की भांति व्यवहार करते हैं। और इन तरंग के स्रोतों को जो है यदि हम जो है इस प्रकार से व्यवस्थित करें कि इनके इन डिस्टर्बेंसेस में कोई एक ऐसा बिंदु जिन जो हर एक दृष्टि से सेम दिशा में और सेम फेज में गतिशील हो, इनको मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को हम तरंगाग्र कह सकते हैं। तो ये काल्पनिक रेखा, ये तरंगाग्र है और यह जो है पीछे की दिशा में यानी कि स्रोत की दिशा में नहीं बढ़ती है, बल्कि स्रोत से दूर की ओर बढ़ती जाती है। ये चीज़ें समझने के बाद में हम जो है तरंगाग्र के प्रकार देख लेते हैं। तरंगाग्र जो है वो निर्भर करता है कि हमारा स्रोत कैसा है। एक बिंदुवस्त अगर जो है हमारे पास में स्रोत होगा तो हमको गोलाकार तरंगाग्र मिलेगा। फिर यदि जो है वो तरंग जो है सिर्फ एक प्लेन में यानी कि एक जो है सतह पर जो है दौड़ रही होगी तो हमको वृत्ताकार जो है तरंगाग्र मिलेगा। बेलनाकार तरंगाग्र किस प्रकार मिलेगा? यदि एक लंबा स्रोत है और उस लंबे स्रोत के कारण जो है माध्यम में कोई डिस्टर्बेंस क्रिया किया जाए यानी माध्यम में जो है ऊर्जा जो है फैलाई जाए तो उसके द्वारा बनने वाला तरंगाग्र बेलनाकार होगा। और समतल तरंगाग्र कब होगा? जब जो है <clears throat> हमारा स्रोत जो है अनंत दूरी पर हो। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, देखिए यहाँ पर जो है गोलाई कितनी ज़्यादा है, लेकिन जैसे जैसे हम दूर होते जा रहे हैं वैसे वैसे हमको क्या दिखाई दे रहा है कि इसमें जो है इसका घुमाव या इसका जो है इसकी वक्रता कम होती जा रही है और अनंत दूरी पर रखे गए किसी भी स्रोत से निकलने वाले तरंगाग्र जो है एक दूसरे के समांतर होते हैं, तो ये समांतर तरंगाग्र मिल गया। आपसे प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे? आपसे प्रश्न ये पूछे जाएंगे कि आप तरंगाग्रों की जो है व्याख्या कीजिए और आपको जो है वहाँ पर स्रोत के बारे में बता दिया जाएगा कि ये स्रोत है, आप बताइए तरंगाग्र कैसा होगा। आगे बढ़ेंगे, हाइगन के द्वितीय तरंगाग्रों का जो है सिद्धांत, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया कि ये जो है प्रथम जो है स्रोत है या मुख्य स्रोत है और इनके जो है तरंगाग्रों में जो है अलग-अलग जो बिंदु हैं वो स्वयं भी स्रोत की भांति व्यवहार कर सकते हैं और ये अपने आप से जो है द्वितीय तरंगाग्र निकालते हैं और इन तरंगाग्रों के कारण जो है हम बहुत सारे इफेक्ट यानी कि बहुत सारे प्रभाव देखते हैं। ठीक है, इसके बाद में जो है ये सिद्धांत देख लीजिए कि तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु तरंग स्रोत का कार्य कर सकता है और जिससे नई तरंगें उत्पन्न होती है, इन तरंगों को द्वितीयक तरंग तरंगिकाएं कहते हैं। दूसरी बात क्या है, द्वितीयक तरंगाएं मूल तरंग के वेग से ही आगे बढ़ती हैं और किसी भी क्षण इन द्वितीयक तरंगाओं पर बाहर की ओर खींचा गया अनवलोप यानी कि जो सरफेस है, अर्थात उन्हें स्पर्श करता हुआ पृष्ठ उसके नए तरंगाग्र की स्थिति को उजागर करता है, प्रदर्शित करता है। हाइगन के सिद्धांत के अनुसार जो है ये सारी चीज़ें होती हैं। अब जो है हम लोगों ने ये चित्र देखा, नई तरंगिकाएँ देखी और नए तरंगाग्रों को भी देखा। आगे बढ़ेंगे प्रकाश के परिवर्तन परावर्तन का। यहाँ पर जो है हम क्या देखते हैं कि ये एक तरंगाग्र है जिसका नाम हम लोग ए बी रख लेते हैं और इन तरंग, इस तरंगाग्र के कारण जो है हम यहाँ पर जो है देखिए जिस समय में एक प्रकाश का जो है किरण जो है यहाँ पर आकर टकराती है, उसी समय में ये तरंगाग्र जो एक ही साथ में जो है दोनों एक ही वेग से चल रहे और एक ही स्रोत से आ रही प्रकाश है, तो यहाँ पर जो है वो ए पर ही पहुँचा है। जितने समय में जो है ये तरंग जो है ए से आ, मान लेते हैं ये बिंदु है बी, तो जो है जितने समय में बी डैश, तो यह है ए बी डैश हो जाएगा, उसको बी रहने देते हैं। तो जितने समय में जो है ये तरंग ए से बी डैश तक पहुंचेगी, उतने ही समय में ये वाली तरंग जो है वो परावर्तित होकर जो है यहाँ पर ए डैश तक पहुँच जाएगी। और जो है क्योंकि दोनों में जो है लगाया हुआ समय एक बराबर है, इसलिए जो है हम यहाँ पर परावर्तन के नियमों की व्याख्या कर पाते हैं। ये जो है आप लोगों ने पढ़ा होगा। इसके बाद में प्रकाश के अपवर्तन की बात कर रहे हैं। यहाँ पर जो है माध्यम में एक अंतर आ रहा है, ऊपर जो है विरल माध्यम है, नीचे सघन माध्यम है। और जितने देर में जो है एक तरंग जो है तरंगाग्र ए बी डैश है, तो जितने देर में जो है बी यहाँ पहुँचती है उतने देर में ये तरंग जो है वो ए पर ही है। जितने समय में ए से जो है ये बी डैश तक पहुंचेगा, उतने ही समय में बी से जो है तरंग जो है वो ए डैश तक पहुंचती है, क्योंकि दोनों माध्यमों में प्रकाश की चाल अलग-अलग है, इसलिए ये छोटा और ये बड़ा है। और यहाँ पर हम लोगों को अपवर्तन के सिद्धांत को प्रूफ करते बनेगा। ये हम जल्दी जल्दी पढ़ रहे हैं इसलिए इसमें समय कम लग रहा है, लेकिन आपको जो है ये डिटेल में पढ़ना है। मैं सिर्फ आपको परीक्षा से पहले याद दिला रहा हूँ कि हम लोगों ने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी हैं। आगे बढ़ेंगे, डॉपलर का प्रभाव क्या होता है। डॉपलर के प्रभाव में ये कहा गया है कि यदि ध्वनि का या किसी भी तरंग का स्रोत, ध्वनि का तरंग हो सकती है, प्रकाश के तरंग हो सकते हैं, तो किसी भी ध्वनि तरंग या किसी भी तरंग के स्रोत को और उसे जो है प्रेक्षक को यदि उनके बीच में जो है एक दूसरे के सापेक्ष कोई गति हो रही हो, तो इन तरंगों के तरंग दैर्ध्य और इन तरंगों की आवृत्ति में जो प्रभाव पड़ता है उसे ही हम डॉपलर इफेक्ट कहते हैं। इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा है और बहुत ही रेयर मौक़ों पर, बहुत ही कम मौक़ों पर डॉपलर इफेक्ट के जुड़े हुए प्रश्न आते हैं, लेकिन अगर आए तो एक नंबर का प्रश्न यहाँ पर से जरूर बनता है। आगे देखेंगे प्रकाश का व्यतिकरण क्या होता है। प्रकाश का व्यतिकरण के लिए जो है हम पहले सुपरपोजिशन का सिद्धांत जो है ये देख लेते हैं। अब एक ही बिंदु पर यदि दो या दो से अधिक तरंगे एक साथ आकर टकराएं तो वो अपने अपने प्रभाव से जो यहाँ पर विस्थापन करेंगे तो कुल होने वाला विस्थापन y, ये जो है पहली तरंग के विस्थापन और दूसरी तरंग के विस्थापन के सदिश योग के बराबर होगा। ये जो है हमारा सुपर पोजिशन प्रिंसिपल है। इस प्रिंसिपल के जो है आधार पर जो है हमको प्रकाश का व्यतिकरण नजर आता है। वो कैसे होता है ये देखते हैं। प्रकाश की तीव्रता जो है वो किस बात पर निर्भर करती है, वह अधिकतम जो आयाम होता है, ये आयाम है, तो आयाम के वर्ग पर जो है प्रकाश की तीव्रता निर्भर करती है। अब इस बात को जो है हम एक साथ देखेंगे तो हमको देखेंगे कि जो है यहाँ पर व्यतिकरण जो है, यहाँ पर दो प्रकार के व्यतिकरण हो सकते हैं, एक संपोषी दूसरा विनाशी। संपोषी व्यतिकरण में क्या देख रहे हैं, ये जो आपको नीली वाली जो है तरंग दिखाई दे रही है और ये जो हरी वाली तरंग दिखाई दे रही है, इन दोनों का जो है ऊपर बढ़ने का और नीचे जाने का क्रम एक ही जैसा है। मतलब इनके बीच में जो पथांतर है, क्या है, पथांतर है, या तो यह शून्य है या फिर जो है दो पाई है या फिर चार पाई है, चार पाई है, और इसी प्रकार से यह इसी क्रम में है। ऐसी स्थिति में जो है पहली पहले तरंग द्वारा किया गया विस्थापन और दूसरे तरंग द्वारा किया गया स्थापन, ये दोनों जो है जुड़ जाते हैं और इसका जो है, इसका जो है प्रभाव होता है कि हमको जो फाइनल जो है हमको जो तरंग मिलती है उसका जो है आयाम जो है वो दोनों के आयाम से अधिक होता है और इसलिए जो है यहाँ पर तीव्रता भी अधिक होती है। तो ये हम लोगों ने देखा और इसे हम जो है संपोषी व्यतिकरण कहते हैं। उसके बाद में जो है हम देखते हैं कि यहाँ पर कलाबद्ध होना चाहिए, ये कालबद्ध हो गया है, ठीक है, तो यहाँ पर होना चाहिए कलाबद्ध। अब कलाबद्ध तरंगें जो है क्या होती हैं, कलाबद्ध तरंगों की जो है दो विशेषताएं होनी चाहिए। पहला है कि दोनों की आवृत्ति एक समान हो, आवृत्ति एक समान हो, और दूसरा कि इन दोनों के बीच में जो पथांतर होगा, पथांतर होगा वो जो है नियत हो, मतलब उसमें कोई भी बदलाव ना आ रहे हो। ऐसी स्थिति में जो है दो तरंगों को कलाबद्ध तरंगें कह सकते हैं। जो हम व्यतिकरण की जो है जो शर्तें देख रहे थे, तो व्यतिकरण जो है वो हो सके इसके लिए जो है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण शर्त यही है कि दोनों तरंगें जो है वो कलाबद्ध हों। इसके बाद में आपसे जो है यहाँ पर कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है कि कलाबद्ध तरंगें जो है क्या उनकी आवृत्ति समान कर दी जाए तो दो अलग-अलग स्रोतों से आई हुई प्रकाश की तरंगें कलाबद्ध कहलाएंगी। उत्तर है नहीं, एक ही स्रोत से ये दोनों जो है जो नियम है वो यानी दोनों आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति होती है, इसलिए एक ही स्रोत से जो है हम तोड़कर जो है दो अलग-अलग प्रकाश की किरणें बनाएं तो वो कलाबद्ध प्रकाश किरणें हो सकती हैं, अन्यथा नहीं। तो ये समझ में आ गया। इसके बाद में जो है हम किस प्रकार से पहचान करेंगे कि जो है कलाबद्ध के तरंगे हैं कि नहीं है, तो दो तरंगों में यदि व्यतिकरण दिखाई देता है तो वो कलाबद्ध किरणें हैं, अन्यथा नहीं है। दो तरंगों में यदि व्यतिकरण दिखाई देता है तभी वह कलाबद्ध तरंगे हैं। इसके बाद में जो है हम कला के बारे में बात कर लेते हैं। कला आखिर होती क्या है? देखिए यहाँ पर जो है जो दोलन स्टार्ट हुआ या दोलन प्रारंभ हुआ, वह दोलन जो है शून्य डिग्री से प्रारंभ हो रहा है। ऐसा आवश्यक नहीं है कि हर बार जो है ऐसे ही दोलन चालू हो। तो हो सकता है कि जब पहली किरण जो है वो यहाँ इस प्रकार से चल रही है, उसी समय हमको दूसरी किरण जो है ऐसे उतरती हुई नजर आ रही है। ऐसी स्थिति में किसी भी बिंदु पर जो है इसकी कला को नापने के लिए यहाँ देखते हैं तो हमको जो है 60 अंश की कला दिखाई देती है, और उसी समय में जो है दूसरी तरंग जो है वो उसमें जो है ये वाली जो है, मतलब हमको क्या दिखाई दे रहा है कि एक जगह 30 अंश और एक जगह 60 अंश की जो है तरंगे हैं, या हम बोल सकते हैं कि दूसरी वाली तरंग की कला जो है वो 120 अंश है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर से ये चढ़ती हुई और यहाँ से उतरती हुई दिखाई दे रही है। तो इस प्रकार से जो है दो अलग-अलग तरंगे अलग-अलग कला में हो सकती हैं और इनके अलग-अलग कलाओं में होने से व्यतिकरण के पैटर्न पर प्रभाव पड़ता है। आगे देखेंगे कि कलांतर क्या होता है। यहाँ देखिए कि जब जो है हम यहाँ इस बिंदु पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए कि ये शून्य डिग्री इसकी प्रारंभिक कला है। पहली वाली जो किरण है यानी पहली वाली जो तरंग है उसकी प्रारंभिक कला फाइव वन जो है वो शून्य डिग्री है। ऐसी ही स्थिति में जो है जब हम यहाँ देखते हैं तो इसकी कला जो है वो शून्य डिग्री ना होकर नब्बे डिग्री से भी ज़्यादा 120 डिग्री के आसपास है। इस प्रकार से दोनों में कलांतर जो है वह 120 डिग्री का होता है और इसके कारण जो है हमें अलग-अलग व्यतिकरण पैटर्न दिखाई देते हैं। आगे देखेंगे कि अलग-अलग व्यतिकरण पैटर्न के लिए जो गणितीय व्याख्या है वो कैसी है। तो हम लोगों ने देखा कि जो है हम अध्यारोपण का सिद्धांत जो देख रहे थे वहाँ पर क्या देख रहे हैं कि भाई वाई वन, वाई वन बराबर ए साइन ओमेगा टी है, जबकि जो है वाई टू का मान जो है एक निश्चित कला के अंतर के कारण B sine omega T plus phi है। अब जो है हम क्या करेंगे, इनका जो है गणितीय समायोजन करेंगे तो हमको जो है यहाँ पर क्या मिलेगा, हमको यहाँ पर मिलेगा साइन ए वाई नेट का मान जो है Y one plus Y two मिलेगा और इसकी गणितीय जो है गणनाएं जो है हम लोगों ने कर ली है। यहाँ पर रिजल्टेंट जो है जब हमको आर मिलेगा तो आर जो है हमको मिलता है आर का वर्ग बराबर आर का वर्ग बराबर ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी और कॉस फाई, जहाँ ये कला कलांतर है। और यहाँ से जो है हम कॉस फाई का, ये फाई के जो है मान के लिए जो है हम दो अलग-अलग स्थितियाँ देखते हैं। यदि फाई का मान शून्य अंश हो, मतलब इनके बीच में कोई भी कलांतर ना हो, तो जो है आर का मान जो है आर का मान ए, ए धन बी के बराबर हो जाता है। और यदि इन फाई का मान जो है हम 180 अंश ले लेते हैं तो इनके बीच में जो है आर का ए का वर्ग धन बी का वर्ग ऋण दो ए बी हो जाएगा, मतलब आर का मान हो जाएगा ए ऋण बी। और इस प्रकार से इनकी तीव्रताओं में भी जो है अंतर आता है। अच्छा, फाई का मान सिर्फ ये दोनों नहीं, कुछ भी हो सकता है और उसके लिए अलग-अलग गणनाएं हमको करनी पड़ती हैं, जो कि हम लोगों ने यंग के द्विस्लिट एक्सपेरिमेंट में किए हुए हैं। इसके बाद में संपोषी और विनाशी व्यतिकरण के लिए जो है जो शर्तें हैं वो क्या देखी हम लोगों ने कि यदि जो है पाई का मान, फाई का मान जो है वो टू एन पाई हो, यानी कि शून्य हो, फिर दो पाई हो, फिर चार पाई हो, इस प्रकार से हो, तो ऐसी स्थिति में जो है संपोषी व्यतिकरण दिखाई देता है और दोनों की जो है क्या आयाम वो जुड़ने लगते हैं। यदि जो है हम विनाशी व्यतिकरण की बात करें तो ये जो है पाई बटा दो, पाई बटा दो, टू एन माइनस वन, अब जो है इतने गुणन में जो है अगर हमको जो है यहाँ पर क्या पथांतर यानी कि पाथ डिफरेंस दिखाई दे रहा हो, तो ऐसी स्थिति में जो है जो रिजल्टेंट यानी कि जो अंतिम जो हमको तरंगे दिखाई देती हैं उनमें जो है विनाशी व्यतिकरण होने लगता है और इनकी तीव्रताएं कम होने लगती हैं। ये देखने के बाद में हम लोगों ने यंग के द्विस्लिट एक्सपेरिमेंट का की बात की। यहाँ पर हम एक प्रारंभिक स्रोत लेते हैं, उनको कलाबद्ध बनाने के लिए दो स्रोत ले लेते हैं। यहाँ पर जो है हम एक पर्दा ले लेते हैं और इन पर्दों पर जो है हमें संपोषी या विनाशी व्यतिकरण दिखाई देते हैं और उस हिसाब से हमको एक इस प्रकार का जो है पैटर्न दिखाई देता है, जहाँ पर एक बार चमकीली और एक बार जो है आ, गहरी या फिर काली पट्टियाँ दिखाई देती हैं। ठीक है, तो इसके लिए जो है हम लोगों ने ये गणितीय गणनाएं की थी और ये गणनाएं करने के बाद में जो है हमको क्या दिखाई दिया कि इनके बीच में जो पथांतर है वो एक्स डी और बटा पूरा डी होता है, जहाँ पर एक्स जो है वो क्या है, मूल बिंदु से या ये जो मध्य रेखा है उससे अधिकतम जो है जो दूरी है बिंदु P की, उसको हम x कहते हैं। जो पर्दे से दूरी है वो कैपिटल D है। और उसके बाद में जो है हम यहाँ पर सूत्र क्या देख रहे हैं कि जो पथांतर होता है वो एक्स डी, अच्छा ये डी क्या है, दोनों स्लिटों या दोनों बिंदुओं के बीच की जो दूरी है ये हमारी डी है। तो इन तीनों बातों पर निर्भर करता है कि जो है हमको कहाँ पर विनाशी और कहाँ पर जो है आ, संपोषी व्यतिकरण दिखाई देगा। ठीक है, इसके बाद में जो है हम लोगों ने दीप्त और अदीप्त फ्रिंजों की दूरी के लिए सूत्र निकाले थे। ये सूत्र जो है आपसे आंकिक प्रश्नों के रूप में भी और डेरिवेशन के रूप में भी पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार से जो है हम लोगों ने यंग के फ्रिंज के लिए, फ्रिंज चौड़ाई के लिए भी जो है यहाँ पर आ, निकाला है, कैलकुलेशन किया हुआ है। और यहाँ पर जो है हम लोगों ने फ्रिंज चौड़ाई के लिए क्या दिया कि बीटा का मान कितना होता है, lambda capital D divided by small d. और इस प्रकार से जो है फ्रिंज चौड़ाई किस बात पर निर्भर करती है, तरंग दैर्ध्य पर। तो यदि जो है एक और प्रश्न जो है मस्त इंटरेस्टिंग वाला पूछा गया था कि यदि जो है पूरा का पूरा उपकरण उठाकर पानी में डाल दिया जाए तो क्या होगा, पानी एक सघन माध्यम है और सघन माध्यम में जाते ही उनका तरंग दैर्ध्य जो है वो कम हो जाएगा और तरंग दैर्ध्य के कम होते ही जो है फ्रिंज चौड़ाई क्या हो जाएगी, वो भी कम हो जाएगी, क्योंकि फ्रिंज की चौड़ाई जो है वो तरंग दैर्ध्य के ऊपर निर्भर करती है। तो इस प्रकार से जो है आ, हम लोगों ने इसका पहला पार्ट देखा। अगले पार्ट में जो है हम क्या देखने वाले हैं कि व्यतिकरण के साथ साथ विवर्तन भी होता है और विवर्तन की बात करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।